एसुस इंडिया ने कुछी टाइम पहले अपना एक स्मार्टफोन लाँच किया था एसुस का Zenfone Pro M2 स्मार्टफोन यह स्मार्टफोन लगबद 11,999 रुपए के अंदर मिल जाता है लेकिन आज के टाइम पे भी यह काफी अच्छी टकर दे सकता है एसुस का Zenfone Pro M2 स्मार्टफोन को हेलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में अपना एक्स्पिरेंच शाइड करना चाता हूँ दो महीने यूज़ करने के बाद एसुस का Zenfone Pro M2 स्मार्टफोन क्या रियली मैं सैंसेंग गलेक्सी M30 को टकर दे पाएगा So without wasting too much time, let's quickly jump into the video Well look or design की बात की जाए तो Asus ने एक चीज तो माननी पड़ीगी काफी कमाल का future oriented design आपको दी है Back panel की बात की जाए तो काफी glossy है काफी good looking है, काफी attractive है Even जो smartphone हाथ में रखते हैं तो उसके जो in-hand feel है काफी बढ़िया हो जाते है क्योंकि back side में जो edges है वो काफी अच्छी तरीके से cloud किया गया है जिसकी वज़े से जो in-hand feel है काफी बढ़िया देखने को मिल जाते है और attractive इसलिए बन जाता है क्योंकि back panel जो है वो काफी glossy है जैसे light उस पे fall करती है काफी बढ़िया तरीके से आपको smartphone देखता है वेल, front side की बात की जाए तो यहाँ पे आपको Asus के Max Pro M2 smartphone के अंदर 6.3 inch की एक बड़ी display मिल जाती है अभी यहाँ पे जो colors है काफी बढ़िया देखने को मिल जाता है IPS panel है तो viewing angle भी आपने लोगों काफी बढ़िया देखने को मिल जाता है काफी बढ़िया है आपको यहाँ पे full HD plus का display देखने को मिल जाता है जिसकी वज़य से जब भी मैं अपने smartphone के अंदर जब movies देख रहाता है याप भी videos देख रहाता है काफी बढ़िया experience देखने को मिल जाता है वेल इसका जो notch है वो might भी आपको इतना बढ़िया ना लगे क्योंकि यहाँ पे Samsung Galaxy M30 के अंदर जो water drop notch है वो काफी small है लेकिन Asus के Max Pro M2 smartphone के अंदर आपको notch थोड़ा सा बढ़ा मिलता है लेकिन यहाँ पे आपको बहुत सारे sensors देखने को मिल जाता है साथ में front में जो LED flash होती है वो भी यहाँ पे produce रखी हुए जिसकी वजह से low light के अंदर आपको काफी बढ़िया तरीके से help करता है photo click करने के पिर आगे बढ़ते हैं बात करते हैं तो यहाँ पे आपको gaming अच्छी तरीके से चले multimedia experience आपको बढ़िया मिले इसलिए आपको यहाँ पे future को ध्यान में रखते हैं Samsung Galaxy M30 को बीट करने के लिए आपको यहाँ पे Qualcomm Snapdragon 660 का प्रोसेर देखने को मिल जाता है मैंने काफी सारे games खेले मैंने PUBG खेला बहुत लंबे time तक खेला काफी अच्छी तरीके से gameplay हुआ मैंको कहीं पे कोई lag देखने को नहीं मिलेगा इसका Adreno 512 का GPU अच्छी तरीके से आपकी gaming को handle कर लेता है in short आपके बाकी जितने भी games है वो काफी अच्छी तरीके से चलने आएंगे कोई प्राब्म फेस करने को नहीं मिलेगा compared to Samsung Galaxy M30 जहां पे आपको OctaCore Processor देखने को मिल जाते हैं लेकिन वो फिलहाल के time पे अभी भी weak है compared to Asus के Max Pro M2 smartphone जहां पे आपको एक high advanced level का Qualcomm Snapdragon 660 का Processor देखने को मिल जाता है वेल आगे बढ़ते हैं बात करते camera department की no doubt Samsung Galaxy M30 के अंदर हम लोगो triple camera का setup मिल जाता है लेकिन Asus के Max Pro M2 smartphone जह टाइम पे launch होगा था उस टाइम पे dual camera का setup चल रहा था तो वहाँ पे आपको dual camera का setup ही देखने को मिल जाता है लेकिन जो sensor size है जो opening है काफी बढ़िया है जिसकी वजह से low light के अंदर जो photos मैंने click की काफी बढ़िया आई है और daytime पे भी produce करके जो photos आई है काफी बढ़िया आई है आपको कुछ samples यहाँ पे दिखा देता हूँ उससे पहले मैं आपको sensor size वो सब चीज़ें आपको बता देता हूँ यहाँ पे जो dual camera का setup देखने को मिलता है वो है 12 megapixel का main camera अभी यह जो camera है यह कोई normal camera नहीं आपको Sony IMX486 का camera देखने को मिल जाता है aperture की opening भी काफी बढ़िया है आपको f1.8 aperture की opening मिल जाती है जिसकी वजह से जो low light के अंदर जो light है काफी अंदर तरीके से आ जाती है इसके अलावा जो sensor size है वो काफी बड़ी है 1.25 micron pixel size का आपको यहाँ पे sensor size देखने को मिल जाता है bouquet effect depth of field create करने के लिए आपको यहाँ पे 5 megapixel का depth sensor camera देखने को मिल जाता है dance करके बताओ dance करके बताओ colors भी काफी accurate देखने को मिल जाता है और image stabilization भी हम लोग को देखने को मिल जाती है आगे बढ़ते हैं बात करते हैं front facing camera के तो यहाँ पे आपको 13 megapixel का एक selfie camera देखने को मिल जाता है 1.12 micron pixel size का आपको यहाँ पे sensor size देखने को मिल जाता है 2.0 aperture की opening मिल जाती है स्क्रीन पर मैं आपको कुछ photo samples भी दिखा देता हूँ इसके अलावा video samples भी आप देख लीजे कि किस तरीके से आये है इस video is recorded by the front facing camera of Asus Zenfone Pro M2 smartphone और जैसे कि आप लोग देख सकते हो किस type की video recording हो रहे है Full HD के अंदर video recording हो रहे है और image stabilization का भी आपको आइडिया बढ़ जाएगा Hi Walsh, where are you? Say Hi! Colors B accurate है Hi करो Hi Hi Subscribe कर ले ना पटा बच्च Well Samsung ने अपना M-Series के smartphone काफी time बाद launch किये लेकिन Asus ने एक चीज का काफी अच्छी तरीके से ध्यान रखा पहले से ही कि अपने जो यूजर से अपने जो बायर से उनको बैटरी के मामिलें कोई compromise face करने को नाम मिले Asus के Max Pro M2 smartphone के अंदर बैटरी जो मिलती है काफी बढ़िया मिलती है Day to day time usage के अंदर आपको कोई problem face करने को नहीं मिलती है 5000 image की बैटरी आपको अराम से दो दिन निकाल देगी आगे पढ़ते हैं smartphone के दिर मिर्च मसाला होना बहुत भी ज़रूरी है क्योंकि entertainment के अंदर अगर मिर्च मसाला ना हो तो problem थोड़ी सी बढ़ जाती है बहुत सारी companies है जो इन सब चीजों पर अच्छी तरिके से धान नहीं देती लेकिन ASUS नहीं चीज में अच्छी तरिके से ध्यान दिया है हाजी अगर आप yes कर रहे हो तो मैं speakers की बात ही कर रहा हूँ यहाँ पर आपको speaker जो मिलता है काफी बढ़िया मिल जाता है मैंने gameplay किया मैंने movies देखी मैंने utps songs देखे यार काफी sound output जो है आप highest करोगे तो आपको ऐसा लगेगा यार बहुत जादा हो गया है आप इसको अराम से भी 70% पे भी प्ले करोगे तो आपको sufficiently loud देखने को मिलेगा यहाँ पर आपको speaker मिलता है काफी बढ़िया मिल जाता है क्योंकि यहाँ पर आपको 5-magnet speaker देखने को मिल जाता है साथ में आपको यहाँ पर NXP का amplifier मिल जाता है जिसकी वजह जो sound output आपको देखने को मिलता है इसके अलावा smartphone के अंदर dual 40 Vuelty आपको चल जाता है आपको कोई पर face करने को नहीं मिलता है यहाँ आप expand करना चाहते हो तो expand भी करज़ेक्टे हो क्योंकि यहाँ पर dual sim card का support मिल जाता है प्रस अलाग से dedicated micro hd card slot का option भी मिल जाता है इसके अलावा यहाँ पर face unlocking feature प्रवाइड किया है काफी बढ़िया है daytime में face unlocking feature अच्छी तरहीं से काम करता ही है साथ में low light के अंदर भी अच्छी तरहीं से काम करता है वेल आपको यहाँ पर back side में fingerprint sensor देखने को मिल जाता है अच्छी तरहीं से काम करता है कोई problem face करने को नहीं मिलेगी वेल last but not the least Asus ने protection के मामले में काफी बढ़िया काम किया है हम लोग जो smartphone use करते हैं तो काफी साथ स्क्रैची जा जाते हैं बार-बार smartphone घिर भी जाता है उस चीज को उस इंडियन users के demand को meet करने के लिए आपको यहाँ पे Gorilla Glass 6 का protection भी देखने को मिल जाता है जिसकी वज़ए से Asus के Max Pro M2 smartphone भले ही कुछ ताइम पहले launch हुआ है लेकिन अभी भी वह एक balance package के साथ में 11 900 नियामी रुपय के अंदर हम लोगों को buy करने के मिल जाता है अगर आगा smartphone buy करना चाहते हो तो link में नीचे description ने देदेगा वहाँ जाके check out कर सकते हो और इच्छा हो तो buy भी कर सकते हो Smartphone related आपको कोई भी doubt कुछ भी confusion है कर सकते हो